हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अंजलि। मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एकदम मार्केट जैसा मैंगो कैंडी बनाने वाले हैं। kacha aam बोल के मार्केट में मैंगो कैंडी आती है जो बहुत ही टेस्टी होती है, बहुत ही अमेजिंग टेस्ट होता है इसका। मैं इसके आपको दो मेथड बताऊंगी। एक चॉकलेट मोल्ड से हम इसे बना सकते हैं और विदाउट चॉकलेट मोल्ड भी हम इसे कैसे बना सकते हैं। अगर आपके पास चॉकलेट मोल्ड ना हो तो आप इसे कैसे बनाएं, यह मेथड भी मैं बताने वाली हूँ। और सिर्फ दो सामानों से हम बनाएंगे इसे, घर के सामानों से। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
इसके लिए देखिए मैंने दो kacche aam ले लिए हैं और इस तरह से सबसे पहले हम आम को छील लेंगे। देखिए मैंने दो आम को छील लिया है। सबसे पहले मैंने पीसेस में कट करेंगे। इसमें गुठली हो चुकी है ना, तो हमें गुठली से इसे निकालना है और जो इसका जो गुदा होता है उसे हमें निकाल लेना है अलग से। और गुठली को हम क्या करेंगे ना, साइड में हटा देंगे। तो इस से देखिए छोटे छोटे पीसेस में हम आम को कट कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए मैंने सभी आम को कट कर लिया है। अब हम एक मिक्सर ग्राइंडर का जार लेंगे जिसमें सभी आम को हम इस तरह से डाल देंगे। ये देखिए मैंने डाल दिया है। अब हम लेंगे पानी। यहाँ पे मैंने हाफ कप पानी लिया हुआ है, इसमें हम डाल देंगे और इसे अब हम पीस लेंगे। तो एक स्मूथ सा हमें इसका पेस्ट बना लेना है, बिल्कुल भी इसमें कोई गुठली नहीं रहनी चाहिए। अच्छे से आप इसे पीस लें। और ये देखिए हमने इसे पीस के रेडी कर लिया है। अब आप देख सकते हैं अंदर से इस तरह का ये रहेगा। अब हम गैस के पास आके मैंने एक पैन ले लिया है जिसमें मैं डाल दूँगी एक कप चीनी। चीनी का आधा हम डालेंगे पानी। यहाँ पे हाफ कप मैंने पानी लिया है, ये हम डाल देंगे। अभी हम चीनी की चाशनी रेडी कर रहे हैं। हम इसमें तार दिखेंगे, एक तार के अभी हम चाशनी रेडी करेंगे। तो इसे हम सिजाते जाएंगे जब तक यह गाढ़ी नहीं हो जाती। और ये देखिए इसमें तार आने लग गया ना, बस इस तरह से तार आने लग जाएगा। एक तार हमने देखा है। अब हम गैस की फ्लेम को थोड़ा सा लो कर देंगे। अब इसमें हम क्या करेंगे ना, हमने जो पल्प को पीस के रखा था ना, वो पल्प हम इस तरह से एक छलनी की सहायता से या स्ट्रेनर जिसे बोलते हैं हम, इसे हम छान लेंगे। पूरा रेशा हमें नहीं निकालना इस आम का, हमें हल्का सा रेशा जो ऊपर का होता है ना वो उसे छान के रख लेना है, बिल्कुल भी नहीं डालना। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से करना। बस इसे हल्के हाथों से इस तरह से छानिए।
और जो स्मूथली जो आराम से निकल जाता है ना, बस उतनी पल्प हमको उसमें डालना है। जो मोटा वाला पोर्शन होता है आम का, वो हम हटा देंगे। ठीक है, जिसके जो रेशे होते हैं वो हम छान के अच्छे से हटा देंगे, हमें नहीं डालना इसमें। अब इस तरह से अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इसे और इसे भी हम सिजाते जाएंगे। एकदम से हमें इसे गाढ़ा कर लेना है ताकि इसकी भी जो चाशनी बन जाए वो काफ़ी चिपचिपी सी चाशनी जैसे हमें मिल जाए। तो जितना गाढ़ा हो सकता है अभी मैं इसे करूँगी और मैं आपको दिखाऊँगी किस तरह से इसे हमें चेक करना है। तो इसमें हमें डाल दूँगी ग्रीन फूड कलर। तो यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा सा ग्रीन फूड कलर ले लिया है। इसे हम मार्केट जैसा लुक दे रहे हैं ना, kacha aam जो ग्रीन कलर का आता है बस वही लुक हम देने वाले हैं इसमें, इसलिए यहाँ पे मैंने ग्रीन फूड कलर डाला है। अगर आप फूड कलर पसंद नहीं करते हैं तो आप स्किप कर दें। और इस तरह से देखिए मैं इसे कंटिन्यू मिलाती जाऊँगी, चलाती जाऊँगी और इसे काफ़ी गाढ़ा कर लूँगी। तो एक कटोरी में मैंने पानी लिया हुआ, मैं चेक करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए जब मैंने इसे डाला ना तो बिल्कुल पानी के साथ मिक्स हो गया अच्छे से। इसका मतलब ये अभी रेडी नहीं हुआ है, इसे हमें और गाढ़ा करना है अभी। अब फिर से इसे हम चेक करेंगे दो मिनट के बाद। और ये देखिए जब मैंने इसे पानी में डाला तो ये देखिए एक लड्डू जैसा बनने के लिए लग गया। ये देखिए इसमें चॉकलेट की शेप आने लगी, आप देख सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल भी पानी के साथ मिक्स नहीं हुआ। इसका मतलब रेडी। इसे गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है, इसे हम, हम निकाल लेंगे इस तरह से देखिए पेन को। अब मैंने यहाँ पे एक चॉकलेट का मोल्ड ले लिया है, इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। अगर आपके पास चॉकलेट का मोल्ड ना हो तो इसका भी मैं आपको ऑप्शन बताऊंगी किस तरह से आपको रेडी करना है चॉकलेट। तो पहले हम मोल्ड में डाल लेते हैं। तो जिस तरह से देखिए मैंने मोल्ड में डाल दिया। दूसरा मैंने यहाँ पे फॉइल पेपर ले लिया है, फिर बटर पेपर जो आता है ना आप वो भी ले सकते हैं। और इस तरह से थोड़ी थोड़ी चॉकलेट इसमें हम डाल देंगे। अगर आपके पास मोल्ड ना हो तो आप इस तरह से बना लें। और इस तरह से देखिए मैंने इसे रख दिया है। अब जब ये ठंडा हो जाएगा ना बहुत अच्छे से, या फिर आप इसे फ्रिज में दो मिनट के लिए रखिए, ये ठंडा हो जाता है बहुत जल्दी। फिर से इसके बाद हम आप देखिएगा जब ठंडा हो जाएगा तो काफ़ी अच्छे से सेट हो जाता है। आपको जल्दी तो फ्रिज में रख दिए, बहुत सुंदर सेट होता है फ्रिज में। ये देखिए चॉकलेट हमारी बनके तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं एकदम से मैंगो kacha aam जो आता है मार्केट में वो बन गया है, एकदम से फ्रेश है। हमने इसे घर में बनाया है तो काफ़ी अच्छा है, हेल्दी भी है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। आप इस तरह से बना के स्टोर करके घर में रख सकते हैं, किसी भी कंटेनर में डाल दें और जब बच्चे मांगे तो आप इसे दे सकते हैं। तो ये देखिए बहुत झटपट बन के तैयार हो जाता है ना। तो एक प्लेट में इसे मैं निकाल ले रही हूँ।
तो इस तरह से देखिए हमारे जो kacche aam बनके तैयार है और हमने जो फॉइल पेपर में रखा था ना, वो भी देखिए अच्छे से रेडी हो चुके हैं चॉकलेट्स। तो इस तरह से हमारा जो चॉकलेट है वो बनके तैयार हो चुका है। ये देखिए मैं आपको सामने से दिखाती हूँ। उम्मीद आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी तो आप ये चॉकलेट वाली रेसिपी को ज़रूर से ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching my video.